हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। और आज जो हमारा मुद्दा है वो है कि पेपर में आपको क्या करना है, किस बात का विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि अब तीनों इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के एग्जाम आने वाले हैं, बिजनेस, accountancy और इकोनॉमिक्स। और आपको जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है वो ये है कि आपको पेपर में एक भी नंबर का कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, आपको पूरा का पूरा पेपर अटेम्प्ट करके आना है। इस बात को बिल्कुल भी भूल मत जाना। कुछ बच्चे ये बोल सकते हैं यहाँ पे कि सर जब आता ही नहीं होगा तो कैसे अटेम्प्ट करेंगे, है ना, ये तुम्हारे दिमाग में सवाल हो सकता है। तो मैं ये कहूँगा कि तीन घंटे पंद्रह मिनट जो पढ़ने के लिए मिलने वाले हैं और तीन घंटे जो तुम्हारे पास होंगे, इन तीन घंटे पंद्रह मिनट में जो आता है पहले वो करना है, फिर जो कम आता है वो करना है, और उसके बाद जो बिल्कुल नहीं आता वो भी करना है। अब आपका दिमाग में आएगा कि जो बिल्कुल नहीं आता उसको कैसे कर लेंगे, है ना, ये होगा, नॉर्मल सी बात है, आना भी चाहिए आपके लोगों के माइंड में। तो देखो जी, मेरे कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना सा है कि मान लो तुम्हें शेयर वाला चैप्टर आता है और डिबेंचर नहीं आता, तो डिबेंचर में भी एंट्री बनाकर आनी है, बस जहां जहां शेयर लिखते थे वहां वहां डिबेंचर लिख देना। आप कहोगे सर ऐसे कैसे कर सकते हैं, बात को तो मानो कि आप पूरा, जब मैं बताता हूँ एक टीचर होने के नाते, जब हम ये सोचते हैं कि हमें किसी बच्चे को पास करना है तो हम पास तभी तो करें जब उसने कुछ लिखा हो, आधा आधा कुछ नंबर देके उसे 25 26 27 तक लेके जाएं। अब अगर आप पेपर अटेम्प्ट ही नहीं करोगे तो कैसे करोगे बच्चों, कैसे एक टीचर पास कर देगा? तो इम्पॉसिबल नहीं है। आप क्या करो, आप सिर्फ अटेम्प्ट करो पूरा पेपर। मैं बस आपसे ये कह रहा हूं कि 80 मार्क्स में से आधा नंबर का भी पेपर छोड़ना, और इसी नहीं किसी भी सब्जेक्ट में कभी भी जिंदगी में कोई सा भी एग्जाम दो, अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं है वहां तो गलत भी करके आओ, लेकिन पूरा का पूरा अटेम्प्ट करके आओ। बिना अटेम्प्ट किए कुछ नहीं होगा। मेरी बात को लिख कर रख लो। अगर पास होना चाहते हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो अटेम्प्ट पेपर करना जरूरी है। मैं बार बार बोल रहा हूं, सौ परसेंट पेपर अटेम्प्ट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बच्चों जब नंबर लाओगे तभी भविष्य बन पाएगा। ये जो पढ़ाई है ना, ये पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट है तुम्हारे फ्यूचर के लिए। और जितना बेहतर से बेहतर नंबर ला सकते हो, जितना आता है उसको करने के बाद जो नहीं आता उसको भी प्लीज़ करना है। मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, एक भी नंबर का छोड़ मत देना, चाहे गलत ही लिख कर आना पड़े, क्योंकि पता ही नहीं है कि क्या लिखना है उस क्वेश्चन में, तो गलत ही लिख रहे होगे, लेकिन लिख देना। रिवैल्यू डेथ वाला चैप्टर आया, तुम्हें नहीं आता मान लो, कोई बात नहीं, एडमिशन आता है, जो एडमिशन में सीखा है वही डेथ में लगाया ना अपना कंसेप्ट, पर प्लीज कुछ भी छोड़कर मत आना। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी। अगर आपको मेरी बात समझ में आई तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने ध्यान से सुना। ठीक है, हम आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Bye bye, take care.